मैं और भाईयों, हम भारत माता के इस महान सपूप, राष्ट नायक, शिखर का अता सुगाठोर की प्रतिमा का वो कारपण का कारिक्रम ऐसे समय में कर रहे हैं, जब इस देश के अंदार कारपोरी पेन एक्षन की सताप्ती मोहप्सों के कारिक्रम प्रारम हुए हैं। हम सब जानते हैं कि देश की आजादी के नौ अगस्त उन्निस सो पचीस में लगणों में पंडित राम प्रसाथ बिस्मिन, ठागु रोसं सिंग, अस्पा उल्लाखा, चंग से का राजात, जैसे कांपिकारियों ने प्रेन एक्षन की घटना को अंजाम दे करके अंग्रेज कूंमत को जनाथी दी थी, और वायों, पुस्त में अंग्रेज हुकूमत हिल गई थी, तेन एक्षन में कежд ग्रांती कारियों को मिले थी 4600 रुपिए, लेकिन ग्रांती कारियों को ग्रफ्तार करने सजा दिलाने में अंग्रेजों ने खरच किये 10,000,000 रुपिए, लेकिन त सब्सक्राइब करने के लिए उन्हें सम्मान देने के लिए उनके प्रतिस्तर्बान करने के लिए कातुरी पेन एक्षन की सताफ ही महँत्सों के बहाने हम भारत के सबीं राष्टनायों और राष्ट बीरों को समानते रहे हैं मुझे करने का उस्तर प्रवा है। वेन और भाईयों आम इध्यास रहनते हैं, दुस्त औरंग जेव का इस आकना से भी समन था, और इसी आकना में हिंद्वी पत्पात्साही की महानायक छत्रपती सिवाजी महाराज में औरंग जेव की सत्पा को चलोपी थी, औरंग जेव को चलोपी नहीं थी, और अरंग जेव से कहा था कि तुम चुवे की तरह ऐसे तुमक्ते रह जाओगे, इंकुस्तान पे तुझे कपजा तुम नहीं करने देंगे। और राजस्तान में इस मोर्चे को उस समय सहाल रहे थे जोगपुर नरेश महाराजाज जस्वंत सिंग। महाराजा जस्वंत सिंग के जो महपपूर सेनापती थे उनमें से दुर्गात वीर आश्टवीर दुर्गादास वाखोड थे। कई बार प्रियास के आउरंग जेब ने जोगपुर रियासत पर कप्जा करने का नहीं सब्सक्रों पाया थे। क्योंकि जहां पे राश्टवीर दुर्गादास राठोर जैसे वीर हो मात्र भूमी के सबूत हो कोई विदेशी आक्रांता कैसे कप्जा कर सकता है। और यही हुआ था। लेकिन भारण जेब तुस्क्रप्रब्रटी का था। चालबास था। उसने उसने एक चाल चली। माराज जस्वन सिंग से संती की। और संदी करके उनसे कहा कि हम दोत्पूर रियासत पर कुछ नहीं करेंगे लेकिन आप हमें सयोग करिए हम आपका सयोग करेंगे। और उसने एक लालस दिया उसने का अफ्कान भी हिंदुस्तान पर कप्जा करना चाहते हैं। आप उनको वह समालिए, मैं आपको सपोर्ट करूँगा। और वहाँ पे माराज जस्वन सिंग को वहाँ धोके से अफ्कानियों का मुकामरा करने के लिए लेके चला गया। और पीचे से हमला करके उनकी हत्या करती। उनका छोटा पुत्र एक ही पुत्र अजीद सिंग था। राजकुमार अजीद सिंग के लिए रह गया। राही देखा जो पुत्र अजीद सिंग उसको उसने धोके से मारने का एक खड़क रचा। और मुबल सेनिकों को बेच करके उन्हें कायद करने का प्रियास किया। वीर दुर्कादास राठोर राजकुमार को सुरक्सित लेकर के एक सन्यासी के भेस में एक जगच उन्होंने उसे रखा। और जब अखड़क हुआ धौम धड़ा के के साथ जोत्पुर में लाकर के उतर राज्या में से उन्होंने किया। भीर दुर्कादास राठोर की जो यह लड़ाई थी। यह लड़ाई केवल अपने स्वामी के लिए नहीं थी बरके राष्ट के लिए थी। स्वादेश और स्वामेबान के लिए थी। यह विदेशी हुकुमत को बालब माका नहीं करने देंगे अपनी मातरी भूमी का। और उन्होंने अंतिम दमकक निफाया। जब अधीद सिंग जोत्पुर के राजा वंगा है। तो अन्होंने वहां के प्रहान मंत्री के रूप में दुर्गादास राठोर को वहां का तहक को सोपने के लिए अन्रोप किया। लेकिन वीर राष्ट वीर तुर्गादास राठोर में का नहीं। मैंने अपने राजा महाजा जस्वंतु सिंग को जो आस्वासन किया था। मुझे वह दिपाना तो मैंने भाद चुका हूँ। अब मेरी उम्र हो चुकी है। अब मैं जीवन से सन्यास लेकर के परम्मोक्स के और जाना जाता हूँ। और वहां उज्जेन जाकर के वहां बैट करके उन्होंने अपना जीवन परम्मोक्स की सांति के लिए उन्होंने आगे कर जीवन आगे बढ़ साया। और एक्यासी वर्सिकी उपर में वे साके एक धाम को वोक्स पराफ्त होता है। पहनोर भाईयों जिस देश में दुर्णादास राटोर जैसे महार बीर पहता होते हों। उस देश का कोई देशी आकरांता कैसे बार्मका कर सकता है। और भालत की आजादी एकर आई वापस आई। भालत आजाद हुआ पैसे बीरों के कार्णों से। उनके क्रिपित्व से। उनके सौरेर प्राकरों से। और सौरेर प्राकरम जो कभी पंडित रामप्रसाद दिस्मिल ने कहा था। जब अंग्रेज उनके गोड़कूर जेन में बंद थी और भासी के भंदे पर नड़ा रहे थे। और उनके पूछा कि वई कोई अंतिम लाजसा कोई अंतिम मिलासा। तो पंडित रामप्रसाद दिस्मिल ने की बात कही। उनके कहा। एक ही बात में कहा। कि इस भारत वर्स में सो बाल मेरा जन्म हो। और कारण सवाही विर्तु का देशों को कारक कर्म हो। मेरे जीवन बार बार इस इस इतुस्तान की धरती पर मैं जन्म नो। और सवेव विर्तु का कारण देश और समाज की कल्याण। उसके उप्थान उसकी सुरक्सा उसकी संब्र भी मेरी बननी चाहिए। बैन और भाहियों यही भारत की समी कांतिक गानियों का फ्रोस्ता। तेरा वैवो अमर रहेमा हम दिन चार रहे नर रहे। और आज भी जब प्रणारमंत्री मोदी जी ने देश वाशियों के सामने 2047 तक भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के रुपे स्तापित करने का एक विजन दिया है विख्षित भारत का एक संकल्प दिया है। हम सब का दायतों बनता है प्रणारमंत्री मोदी जी के उस संकल्प के साथ प्रणार से जुट करके हम भारत को विख्षित भारत बनाने के सामें काली करें। क्रिश्न कंया का वाज देखा गया है माना गया है राबार कि क्रिश्न यहां की हुरे टरत कर ड़में रस्ती बस्ती है вок और ये आस्ता अदे विस्वास एक कला और ये स्मस्किति ये विस्वास और ये आस्ता रास्त निस्टा के साथ हमानी बदलने चाहिए रास्त निस्टा बैक्टिकत कर्तवियों से आगे बढ़ती है जो पंच प्रग्म प्नान मंतरी ची ने कहा कि गुणामी के इंसों का समता समप्त करेंगे, अपने भीरों का, सेनिकों का सम्मान करेंगे, एक तार, एक आत्मता की एक ताय करेंगे, किसी को भी समाज में बेश पहलाने की चूट नहीं देंगे, जाती के नाम पर, चेत्र के नाम पर, भासा के नाम पर, तमाम अन्य वादों के अदर पर करन्टे मंताक्ते साउधान रहेंगे, और अपने नाकरी कर्तिकों का निर्मौहन करते में बारत को, दुणिया की सबसे बड़ी, पाकत कि लोगए स्थापित करेंगे, तुरका दास्त माट ओर कहीं तु संकल्द था यही कार्ण उस समय कि सब्सक्रण है तक्लानी क्या एक जज्वान के मन में था बहुत सारे लोग थे जिन्हों ने लूगलों के सामने वेदों के सामने समत्र कर दिया था की गैजमेडारी लेंके लिए कि कोई पत्र अक्राप्त करने के लिये लेकि व्यारा हम उनका गास में को बिस्मारी ने रहे हैं। ड्र्क आर्छ दासराफोड के नाम अगर लेहे हैं तेया हैं का जहें हिसानों कि stay सकर्दार सम्मान के साथ, पीर्गकदार स्रथियी लो के पर्टि इन और के पक्तिंदोगों के मन में क्या बार्स र्भाव उपट ही। इस इन पूजा करते हैं, अब पूरे भारमार में जेंगेंगे, जोत पूर्श शेतर में जेंगेैं, पैसर वागालाओ है। और यही भाव प्यक्ति करने के लिए मैं आपके पास आया हूं हमें इन महापुर्सों की प्रत्यों ही सर्दार सम्मान का फार रखना होगा मैं राठोर समाच के इस बात के रविनंतर करूँगा डॉक्टर जियेस घरमेशी के साथ में लोग आये थे मेरा प्रयास था कि मैं 13 लेकिन हर घर प्रणका करिक्तरम की इप्ड़े अम्यान में इस्वान के साथ जुड़े होने के ना कि उस समय निए समय निकाल पाया है लेकिन ने कहा कि जाओंगा तो जरूर जाओंगा क्योंकि रखता है कि आप दस वर्स से यहां मूर्ती मेरा ही द्चाड़ कर रही थी है कि देखो उनकी किर्पा तो मुझे आगई कि प्रस वर्स से मूर्ती इंतिजार कर रही थी और मुझे भी समय कम मिना जो हमारा सबसे पावंते में जिस दिन कृष्ण कनईया आये थे प्रकृष्ण कनईया का जन्व हो रहा है हम राष्ट वीर दुर्गादस राठोर को आगरा में उनकी भव्व्व प्रदिमा का नोकारपण के कारिक्रम के साथ जुड़ रहे हैं पैनों भाईयों राष्ट से बढ़कर भी कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता और राष्ट तब ससक्त होगा जब हम एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे बटेंगे तो कटेंगे आप देख रहे हैं ना पांगलादेश में देख रहे हो ना तो वो गल्पियां या नहीं होनी चाहिए कटेंगे तो कटेंगे एक रहेंगे तो नेक रहेंगे सुनक्सित रहेंगे और संब्रती की प्राकास्ता को कौँचेंगे हमें विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिकार करना है मैं एक बार फिर से राष्टवीर दुर्गातासना ठोर जी के सी चणों में कोड़ी कोड़ी नमन करते वे आद उनकी प्रतिमा यहां पे लगी है रास्ति की प्रति समर्पन और स्था का भाव जोना ने अपने सौरे और प्राकरम से लिया था वस्तरता का भाव हमारे मन में सब्यों बना रहे इस विश्वास के साथ आप सब को एक बार फिर से जन्मास्तिमी की इस पावन पिती पर घरते से बढ़ाई देता हो अपनी मंगल कामने आप सब के प्रति प्रति करता हो क्रिश्न कनाया से रादा राने से ही प्रातना करता हो क्या आपकी मनो कामना को पूर्ण करें आपकी जीवन में सुक और संब्रति नहाए आप सब के प्रति आज के पावन पिती की हिरते से बढ़ाई और मंगल में सुक कामना है धन्यपाद जये